भजन सहीता अध्याय बाइस, भजन सहीता अध्याय बाइस, हे मेरे परमिश्वर, हे मेरे परमिश्वर, तुने मुझे क्यों छोड़ दिया, तु मेरी पुकार से और मेरी साहता करने से क्यों दुर रहता है, मेरा उध्धार कहा है, हे मेरे परमिश्वर, मैं दिन को पुकारत परंटु तु उत्तर नहीं देता, और रात को भी मैं चुप नहीं रहता, परंटु तू जो इस्थरैल की स्थूतिके सिहासन पर विराज मन हैं, तू तो पवित रहें, हमारे पुर्खा तुझी पर विश्वास रखते थे, भरोसा रखते थे, वे भरोसा रखते थे, और कीडा हो, मनुष्य नहीं, मनुष्यों में मेरी नाम धराई है, और लोगों में मेरा अपमान होता है, वहाँ सब जो मुझे देखते हैं, मेरा ठटा करते हैं, और ओठ बिचकाते, और यह कहते हुए सीरहलाते हैं, कि अपने को यहोवा के वश्मे कर दे, वही उसको छुडाए वहाँ उसको उबारे, क्योंकि वहाँ उससे प्रसंद है, परंतु तु ही ने मुझे गर्भ से निकाला, जब मैं दूत प्यूवा बच्चा था, कभी से तुने मुझे भरोसा रखना सिखलाया, मैं जन्मते ही तुझी पर छोड़ा गया, माता के गर्भ ही से तु मेरा परम है, वहाँ भाडने और गरजने वाले सिहे कि नाई मुझे पर अपना मुह पसारे हुए है, मैं जल की नाई बह गया और मेरी सब हड्डियों के जोड उखड गए, मेरा रध है मोम हो गया, वहाँ मेरी देह के भीतर पिघल गया, मेरा बल तूट गया, मैं ठीकार हो गया, औ और मेरी जीब मेरे तालू के जिबग गई, और तू मुझे मार कर मिट्टी में मिला देता है, क्योंकि खुतों ने मुझे घेर लिया है, उकर्मियों की मंडली मेरी चारो ओर मुझे घेरे हुए है, वहाँ मेरे हाथ और मेरे पैर छेटते है, मैं अपनी सब हड्डिया गिन सकता हूँ, वे मुझे देखते और निहारते है, वे मेरे वस्त्र आपस में बाठते है, और मेरे पहिरावे पर चिठ्थी डालते है, परंतु, हे यहोवा, तू दूर न रहा, हे मेरे सहायक, मेरी सहायता के लिए फुर्ती कर, मेरे प्रान को तलवार से बचा, मेरे प्रानो क्योंकि सामने तेरे नाम का प्रचार करूँगा, सभा के बीच मैं तेरी प्रशंसा करूँगा, हे यहोवा, उसके डर्वे, उसकी स्तूति करो, हे याकुब के वंच, तुम सब उसकी महिमा करो, और हे इस्रायल के वंच, तुम सब उसका भय मानो, क्योंकि उसने दुख्य को तुच्छ नहीं जाना और नो उससे घ्रूना करता है और नो उससे अपना मुह छिपाता है पर जब उसने उसकी दोहाई दी तब उसकी सुन ली बड़ी सभा में मेरा स्तूति करना तेरी ही ओर से होता है मैं अपने प्रन को उससे भैर रखने वालों के सामने पूरी करूंगा नम्र लोग भघन करके तुक्त होंगे जो यहवा के खोजी है वह उसकी स्तूति करेंगे तुमारे प्राण सर्वदा जीवित रहे पूथ्वी के शब दूर दूर देशों के लोग उसको सुरण करेंगे और उसकी और फिरेंगे और जाती-जाती के सब कूल तेरे सामने दं दवत करेंगे वह सब जितने मिट्टी में मिल जाते है और अपना अपना प्रान नहीं बचा सकते वे सब उसी के सामने धुटने टीकेंगे एक वंश उसकी सेवा करेंगी दूसरी पिढ़ी से प्रभु का वर्णन किया जाएगा वह आएगा और उसके धर्म के कामों को एक वं खुट काम किये है